हेलो गाइज वेलकम टू आयांस किचेन फ्रेंट्स आज हम आप सभी के साथ सेयर करने वाले हैं बिंस के बहुत ही मज़दार सी सब्जी की रेसिपी जो लोग बिंस नहीं खाते होंगे ना वो भी सब्जी को मांग मांग के खाएंगे क्योंकि बहुत ही मज़दार लगता है और इसे बनाना बिहर आसाने बहुत कम समय में बन के रैडी हो जाता है तो चलिए आज के मज़दार सी रेस्पी बनाना सुरू करते हैं बिंस के सब्जी बनाने के लिए लिए हमने आप एक कडाही लिया है उसे हम गरम करने के लिए रख दिये हैं और यहां मैंने 200 ग्राम लिया है इसे इसतरीके से कट कर लिया बिँज को पहले अच्छे से से वास कर ले और इस तरीके से बड़े-बड़े पीसे से कट कर ले आप चाहतivas यह थो जो चोड़ा सा छोटे चोटे पीसेस और यहां पर मैंने लिया है दो हरी मिर्श इस तरीके से कट करके और पांस अच्छा लासुन की कलियों को बारिक काट के इसे साइड में रख देंगे कडाही भी हमारा गरम हो गया है तो इसे थोड़ा सा हाथ उपर करके चेक कर ले इसे पता चल जाता है तो कडाही हमें थोड तो थोड़ा सा हम फैला लेंगे अच्छा से पहले हम तेल को गरम होने देते हैं और गैस कफले मेडियम रखना है तो जब तेल गरम हो जाएगा तब हम इसमें बाकी की चीज़ डालेंगे अच्छा से गरम हो गया है अब इसमें डालेंगे वन टीज स्पुन सर्सो कदाना याने की राई और वन टीज स्पुन जीरा इन दोनों को थोड़ा सा हम फ्राई होने देंगे अने चटकने देंगे अब हम इसमें डालेंगे एक चोथा ही छोटा चमच हींग से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो हींग डालना बिल्कुल ना भूले और जो हमने मिल्च और लैसन काटके रखा था वह भी इसमें डाल देंगे गैस का फ्लेम हमें मेडियम ही रखना है और इसे डालने के हमारा कटा हुआ आलू तो सारे आलू को हम इसमें डाल देंगे और आलू डालने के बाद हम इसे इस तरीके से चला लेंगे तो इसे बीच बीच में चलाते रहना है तो इस तरीके से चलाते रहें जिसे आलू जो है वह जले नहीं तो आलू को ऐसे ही चलाते हुए हमें मेड अलो फ्राई हो गये हैं हम हम पुर्ण से बींज्स को में तरीके से मिला लेंगे और में चलाएंगे थोड़ी दिर तो इस तरीके से मिलाते हुए थोड़ा सा चला लेना वरिशी चलने ग्यास का फ्लेम मेडियम कर देगे देंगे हैं कि दए 2 से त्रफेच पार्या नए शूला चैला लेकर तुम मेरे तरह को अब rice नहीं कि पारे हो गया है अब हम इसे चेकशा किरेंगे तो यह देखिए जो हमारे आलू और बिंज है वो अभी अच्छी तरीके से कुक नहीं हुए हैं अभी थोड़ी कसन इसमें बाकी है तो इसे हम इस तरीके से चलाने के बाद फिर से लो फ्लेम पे कवर करके हम तीन से चार मिनट और कुक करेंगे और तीन से चार मिनट बार इस बाकी हमें फिर से चलाते हुए हम इसे मेडियूम फ्लेम पे अब हम फ्राइब करेंगे तो इसमें तो इसमें थोड़ा सा क्रूंचिनिस बना रहने देना है तभी यह बिंज के सब्जी बहुत बहुत रहा टेस्टी लगती है और आलू जो थोड़ा बहुत अभी नहीं कु इसे बीच बीच में चलाते हुए हम इसे मेडियूम फ्लेम बें आप हम आप करेंगे यानिकि बुनेंगे तो मीडियूम फ्लेम गैस कर रहने देना है लो-पोट है नहीं करना है कि अब पर इसमें सारे मसाल कि क्लाम के वन टीज़ स्पून धनिया पाउडर हाप टीज़ स्पून गरम मसाला और एक चोथा चोटा चमबच आमचुर पाउडर सभी मसालों को डालने के बाद इस तरीके से हम मिला लेंगे और अब हम इसे मेडियम फ्लेम पे कुक करेंगे इस तरीके से पहले अच्छे से मिला ले मस करते हैं 15 सेकेंड हो गया है तब हम इसे हटा के चेक करेंगे वाव बहुत यह अच्छी कुस्पू आरी है हमारे कीचन में तो अब हम इसे बिना कवर की मेडियम फ्लेम पे इस तरीके से बीच बीच में चलाते हुए थोड़ा सा में इसे अच्छे से फ्राइब करेंगे जि कि देखें फ्रेंड्स हमारी सबजी बन के रेड़ी है आपने देखा इसे कितना आसान है बनाना और देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में तो पूछे इमद बहुत ही अमेजिंग लगता है खाने में आप इसे एक बार बनाएंगे ना तो हर बार इसी तरीके से बनाएंगे क्योंकि आपके घर में सबको बेहत पशंद आएगा तब हमें इसे किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है टेस्ट तो बहुत ही अमेजिंग है बहुत ह सब्ची खुसबू भी आ रही है तो इस तरीके से आप इसे एक बार जरूर बनाएंगे रोटी पराठी या चावल किसी के साथ भी खाएंगे ना बहुत ही मजडाल लगती है सब्जी तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक से और चैनल को सब्स्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले रेसिपी ट्राइब करने के बाद आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूले थैंक्स पर वाचिंग बबाब